Hello hello hello, हाँ जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का testbook C S I R NET platform पर। मैं Kaushal Saraswat, faculty of physics, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जो भी स्टूडेंट्स लाइव हैं एक बार कमेंट सेक्शन में आप सभी कमेंट्स करें प्लीज़। मेरे प्यारे दोस्तों, लास्ट की क्लासेस में हमने मैट्रिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए। आज की इस क्लास में भी मैं कुछ मैट्रिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने जा रहा हूँ जो हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, और इस क्लास में भी हम C S I R NET और गेट के क्वेश्चंस ही हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो दो चीज़ें यहाँ पर मैं इससे पहले आपको बताना चाहूँगा। एक तो ये कि अगर आप testbook से कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, एनी कोर्स, तो आप अगर उस पर डिस्काउंट चाहते हैं तो उसके लिए आप एक कूपन कोड यहाँ पर यूज़ करेंगे और वो कूपन कोड आपका रहेगा Kaushal, K A U S H A L, capital में आप उसको टाइप करेंगे तो क्या होगा कि वहाँ पर आपको एक मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। वो डिस्काउंट आपका पच्चीस परसेंट से लेकर के पैंतीस परसेंट के बीच में कुछ भी हो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन अगर आप हमारे साथ में शेयर करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं या हमें अपना क्वेश्चन पूछना चाहते हैं हम, तो आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारा टेलीग्राम चैनल है Kaushal Sir, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, ये हमारा कोड है जिस कोड के माध्यम से आप पच्चीस to twenty five percent to thirty five percent तक आपको बेनिफिट यानी छूट वहाँ पर डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। वो डिपेंड करेगा कि आप किस दिन कोर्स पर। आज तेईस मार्च एक लास्ट डेट भी है, जो नवरात्रि का ऑफर चल रहा है, उसमें भी आप भागीदारी ले सकते हैं। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह कि हमारी जो क्लास है इसका यूट्यूब का टाइम आपका फिक्स है नौ बजे, आपको यहीं पर C S I R NET testbook platform पर आपको ये। एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप मास्टर क्लास लेना चाहते हैं, ठीक है, तो आपको उसके लिए testbook का एक ऑफिशियल एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद में जब आप अपने आप को रजिस्टर वहाँ पर करेंगे, C S I R NET physical science के लिए जब आप वहाँ पर करेंगे तो आपको हमारी कुछ क्लासेस वहाँ पर भी मिलती हैं और वहाँ पर हमने क्लासिकल फिजिक्स की शुरुआत की है, राइट। तो वहाँ पर हम क्लासिकल फिजिक्स जो है पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने टू डायमेंशनल मोशन की शुरुआत की, उसके बाद में पूरा प्रॉपर क्लासिकल फिजिक्स हम वहाँ पर डिस्कस। ओके, सो अगेन मैं आपको यहीं पर बताऊंगा कि हम C S I R NET जून दो हज़ार तेईस को टारगेट कर रहे हैं। उसके साथ में आपके JEST, I I T GATE, T for BARC, I I T JAM, P H D के जो भी एंट्रेंस होते हैं उनके लिए भी आप इस क्लास को देख सकते हैं। हमारा जो टॉपिक है मैथमेटिकल फिजिक्स हमारा अभी यहाँ पर चल रहा है, उसका टॉपिक है मैट्रिक्स, और मैट्रिक्स में भी हम पी वाई क्यूज, राइट। चलिए आज का पहला क्वेश्चन है आपके सामने ये वाला क्वेश्चन को ध्यान से आप लोग पढ़ेंगे और फिर आप लोग इसका जवाब भी देंगे कि इसका सही जवाब जो है वो क्या होने वाला है। ठीक है, please give the right answer of this question. आपसे बोला जा रहा है the eigen value of this matrix. आपको यहाँ पर एक मैट्रिक्स दिया गया है, C S I R जून दो हज़ार बारह में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन क्लियर दिख रहा है ना आपको? यस यस, ठीक है। तो आपको आइगन वैल्यूज यहाँ पर बतानी है, तो बताइए आपका सही जवाब क्या हो। देखो आइगन वैल्यूज को लेकर के जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोगों ने अब तक पढ़े हैं, एक्चुअली ये मैट्रिक्स की आपकी लास्ट क्लास होगी, इसके बाद में हम लोग डिस्कशन करेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन के बारे में। और डिफरेंशियल इक्वेशन जब हमारी फिनिश होगी उसके साथ में हर वीकेंड में एक आपकी क्लास रिवीजन के तौर पर भी लेता रहूँगा, जिसमें हम पी वाई क्यू सिर्फ डिस्कस करेंगे और जो आपके वेक्टर और मैट्रिक्स दोनों के मिक्स क्वेश्चन। ठीक है, चलिए सर, तो प्लीज़ आंसर दीजिएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा। देखो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं अगर हम यहाँ पर बात करते हैं इस मैट्रिक्स का, तो ये जो मैट्रिक्स आप देख रहे हैं, this matrix A is what, this is one four nine, this is three six two six two three. आपको यहाँ पर इस मैट्रिक्स को देख करके क्या लग रहा है? अगर इस मैट्रिक्स का मैं ट्रांसपोज कैलकुलेट करता हूँ तो इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज भी हमारा ए के बराबर आ जाएगा। तो अगर किसी भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज अगर ओरिजिनल मैट्रिक्स के अगर बराबर आ जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं सिमेट्रिक मैट्रिक्स। तो ये हमारी कंडीशन यहाँ पर किसकी है? सिमेट्रिक सिमेट्रिक मैट्रिक्स की हमारी ये यहाँ पर क्या है, कंडीशन यहाँ पर आ गई। ठीक है, सबसे पहली बात यह है कि अगर ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है, तो इसकी आइगन वैल्यूज क्या होंगी। तो देखो हमने, मैं आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा पॉइंट में ये वाली बात लिख देता हूँ। एक्स्ट्रा पॉइंट में हम ये वाली बात यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं कि अगर आपकी कोई भी मैट्रिक्स डायगोनल है, अगर कोई भी मैट्रिक्स आपकी डायगोनल मैट्रिक्स है, अगर डायगोनल मैट्रिक्स के साथ में वो अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, या फिर वो लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, या फिर वो लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, या फिर वो आपकी सिमेट्रिक मैट्रिक्स, या फिर वो आपकी सिमेट्रिक मैट्रिक्स। अगर इन चारों में से कोई भी मैट्रिक्स अगर आपको दिखती है, ठीक है, इन चारों में से कोई भी मैट्रिक्स अगर आपको दिखती है तो आप उसके लिए कुछ डायरेक्ट पॉइंट्स भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। वो डायरेक्ट पॉइंट आप कैसे मेंशन कर पाएंगे, आपको जरा ध्यान से देखना है कैसे। देखो अगर हम यहाँ पर आपसे बोल रहे हैं कि अगर ये आपकी सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो इनकी जो आइगन वैल्यू है वो आपकी वही होती है, इसकी जो आइगन वैल्यू है वो आपकी वही होती है जो आपके डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं, जो आपके क्या होते हैं, डायगोनल एलिमेंट। नहीं, ये पॉइंट इसका गलत है। जो आइगन वैल्यूज होगी वो इसके समेशन के बराबर होगी, the summation over eigen values that is equal to the trace of the matrix. Suppose this is the trace of the matrix. तो अगर मैं यहाँ पर मैट्रिक्स का ट्रेस अगर कैलकुलेट करूंगा तो मैट्रिक्स का जो ट्रेस है वो हमारा कितना आ जाएगा, one plus four plus nine, यानी कि ये हमारा यहाँ पर आ गया फोर्टी। इसका मतलब ये है कि अगर ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो इसके दो जो आइगन वैल्यूज हैं वो हमारी जीरो होती हैं, ठीक है। तो अगर कहीं पर कोई भी मैट्रिक्स अगर हमारी इस कंडीशन को फॉलो करती है और ये हमारी थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स है, तो इन तीन मैट्रिक्स में से, इन तीन आइगन वैल्यूज में से दो आइगन वैल्यूज आपकी क्या होती हैं, जीरो होती हैं, और एक आइगन वैल्यू जो आपकी होगी, this is the summation over trace of the matrix, या आप सिंपली यहाँ पर लिख सकते हो this is the trace of the matrix, और ट्रेस मैट्रिक्स आपका कितना फोर्टी। तो आप डायरेक्ट इसका आंसर कर सकते हो, your answer will be option number D, zero zero forty. तो ये ट्रिक्स के साथ में आपको क्वेश्चंस यहाँ पर करने पड़ेंगे, क्योंकि अगर जब आप इस क्वेश्चन को प्रॉपरली सॉल्व करोगे, lambda one lambda two lambda three जब आप मानेंगे, फिर आपकी यहाँ पर इक्वेशंस बनेंगी, ठीक है ना, और फिर जब आप उस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो ये काफ़ी लेंदी मेथड जो है वो यहाँ पर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप इनके लिए क्या कर सकते हो, एक बेसिक मेथड आप यही देख सकते हो कि अगर आपको बेसिक पॉइंट्स अगर इनके याद है, पता है, तब आप इनको इजीली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। एक मिनट, ओके, सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला। Next question sir, next question में आपसे बोला जा रहा है a matrix of three by three matrix have the trace of the matrix is six and trace of matrix का square is twenty six and matrix का जो क्यू है वो आपको नाइंटी यहाँ पर दिया गया है। आपसे बोला जा रहा है which of the following can possible set of eigen values of M, यानी कि ये जो आपको ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं इनमें से कौन सा सेट आपका करेक्ट हो सकता है, ये भी आपका पीवाई की क्वेश्चन, ठीक है। आप जरा ध्यान से समझेंगे। देखो सबसे पहली बात, आपको यहाँ पर थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स की बात की गई। Suppose that this three by three matrix is like this, this is A B C D E F G H I. Suppose that this is a three by three matrix. अगर ये थ्री बाई थ्री आपकी मैट्रिक्स है तो इसकी जो आइगन वैल्यूज हैं वो हमारी क्या है, तीन। मान लीजिए हमने यहाँ पर लैम्डा वन, लैम्डा टू और लैम्डा थ्री, ये इसकी आइगन वैल्यूज। अब यहाँ से बोला गया आपसे कि जो ट्रेस ऑफ the matrix है this is six. अब इसी मैट्रिक्स का अगर मैं यहाँ पर स्क्वायर करता हूँ, इसी मैट्रिक्स का हम यहाँ पर स्क्वायर लिखते हैं, तो अब स्क्वायर जो भी आए I don't know. फिर इसी मैट्रिक्स को हम लोगों ने क्या लिखा, एम क्यूब, एम क्यूब भी हमने लिखा, ठीक है। तो हम वो कैलकुलेशन यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, हम थोड़ा स्मार्ट वर्क करेंगे यहाँ पर, क्योंकि हमें कुछ प्रॉपर्टीज याद है कि अगर कोई मैट्रिक्स हमारे पास में एम है और इस मैट्रिक्स की हमें eigen values lambda one, lambda two और लैम्डा थ्री अगर दे रखी हैं, तो अगर उसी मैट्रिक्स का अगर हम स्क्वायर करते हैं तो इस स्क्वायर मैट्रिक्स की जो आइगन वैल्यूज हैं वो हमारी हो जाएंगे lambda one square, lambda two square और लैम्डा थ्री स्क्वायर। और अगर इसी मैट्रिक्स का अगर हम क्यूब करते हैं तो वो हमारा हो जाएगा lambda one cube, lambda one cube, lambda two cube, lambda three cube. अब यहां पर हमें कंडीशन दी गई है trace of the matrix, it means this is lambda one plus lambda two plus lambda three that is equals to six and lambda one square plus lambda two square plus lambda three square that is equals to twenty six and lambda one cube plus lambda two cube plus lambda three cube that is equals to ninety. तो ये तीन इक्वेशंस हमारे पास में आ जाती हैं जो हमें दी गई हैं एक्चुअली, ठीक है ना, ये हमें गिवन कंडीशन है। अब आपसे बोला जा रहा है कि इसमें से पॉसिबल सेट हमारा कौन सा हो सकता है, ठीक है। चलो आप इसमें से अब आपको हिट एंड ट्रायल मेथड ही करना पड़ेगा। अगर आप ऑप्शन ए से शुरू करते हो वन वन फोर, तो वन वन फोर करोगे तो पहली वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, one square one square four square, तो ये सेटिस्फाई नहीं हो रही है, तो पहला ऑप्शन हमारा गलत हो गया। Minus one zero seven, minus one zero seven, तो पहली वाली कंडीशन सेटिस्फाइड। वन का स्क्वायर करेंगे वन ही आएगा, जीरो का स्क्वायर जीरो, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, दूसरी वाली not satisfied, तो ये हमारा आंसर नहीं है। माइनस वन थ्री फोर, तो माइनस वन थ्री फोर पहली वाली कंडीशन सेटिस्फाइड है। Minus one one three square nine, four square sixteen, sixteen और नाइन हमारे कितने होते हैं, नौ और छः पंद्रह पच्चीस और एक छब्बीस, दूसरी वाली कंडीशन फॉलो है। थर्ड पे आते हैं, वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, वन का क्यूब वन हो गया हो गया, तीन का क्यूब हमारा हो जाएगा सत्ताईस, चार का क्यूब हमारा हो जाएगा चौंसठ, तो चौंसठ और इसको हमने पैंसठ कर लिया यहाँ पर, इस एक को हटा दिया और ये यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, हाँ भाई जरा देखो एक बार इसको, चार चौक सोलह चौका चौंसठ, ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा यहाँ पर तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, और ये हो जाएगा हमारा माइनस वन क्योंकि वन का क्यूब है, तो एक इसमें से घटा देंगे छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस प्लस चौंसठ ये हो जाएगा हमारा नाइन्टी। यानी कि ये जो सेट नंबर थ्री है ये आपकी सारी कंडीशंस को फॉलो कर रहा है, तो आपका जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। ओके, तो your correct option is C. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर ये वाला, ध्यान से देखेंगे, पढ़ेंगे इसको। इस क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है the eigen values of antisymmetric matrix is this where N one N two N three are components of an unit vectors R. आपसे आइगन वैल्यूज यहां पर बोली जा रही है और एक एंटीसिमेट्रिक मैट्रिक्स आपको दिया गया है। ठीक है, आपको यहां पर एक एंटीसिमेट्रिक मैट्रिक्स दिया गया है। अगर हम यहाँ पर एंटीसिमेट्रिक मैट्रिक्स की बात करते हैं तो एंटीसिमेट्रिक मैट्रिक्स का मतलब होता है कि अगर कोई मैट्रिक्स है, अगर हम उसका ट्रांसपोज लेते हैं तो this transpose that is equals to the negative sign of original matrix. और यहाँ पर जो हमें ओरिजिनल मैट्रिक्स दे रखी है this ए, इसके डायगोनल एलिमेंट्स हमारे क्या है, जीरो है। This is minus N three minus N two minus N one. Okay, ये है हमारा यहाँ पर एन थ्री, ये हमारा यहाँ पर एन टू, ठीक है ना, और this is N one. ठीक है, तो ये हमें यहाँ पर क्या दिया गया है, एंटीसिमेट्रिक मैट्रिक्स। और आपसे बोला जा रहा है कि if the N one N two N three are the components of a unit vector. Unit vector का कंपोनेंट का मतलब है कि अगर suppose suppose n is a unit vector, suppose n is a unit vector, तो हमारा जो यूनिट वेक्टर है n, this is N one I cap, this is N two j cap and this is N three k cap. N one I cap, N two j cap, N three k cap. और अगर हम यहां पर इनके मॉड की बात करते हैं तो यहां पर ये क्या आ जाएगा, N one square N two square plus N three square that is equals to one. यानी एक्चुअली एक इनडायरेक्ट वे में हमें ये कंडीशंस यहाँ पर, ये कंडीशन हमें एक्चुअली गिवन है, ठीक है ना। अब आप इसको सॉल्व करेंगे जरा एक बार देखिए तो, तो ये हमारा हो जाएगा this is minus lambda, okay, this is lambda three, this is minus lambda two minus N three minus lambda N one N two minus N one again minus lambda that is equals to zero. यानी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन हमने लिख ली A minus lambda I that is equals to zero. Solve करेंगे आप इसको, this is minus lambda, ठीक है ना, प्लस माइनस प्लस होता है, this is lambda square minus N one square minus N one यानी plus N one square Plus minus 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 plus हो गया, this is N three cancel out, minus lambda N three minus, और ये हो जाएगा हमारा plus N one N two, okay, minus N two, okay, plus minus plus, तो ये हमारा हो जाएगा N one N three minus N two lambda that is equal to zero, ठीक है। अगर हम यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा हो गया minus lambda cube, okay, minus lambda N one square plus minus lambda N two N three square plus this is N one N two N three plus this is again N one N two N three and this is minus lambda and this is N two square that is equal to zero. अगर मैं यहां पर देखता हूं, ठीक है ना, अगर हम लोग यहां पर देखते हैं, ओके, सो एक बार ये देख लीजिएगा, plus minus plus and this is minus and minus, तो देखो यहां पर ये माइनस आ रहा है, actually this is minus N one N two, और जब इसको यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ये माइनस का साइन आएगा, this is minus N one N two N three, और ये दोनों टर्म्स हमारे क्या हो गए, कैंसिल आउट। अगर इसमें से अगर हम लैम्डा कॉमन लेके निकाल देते हैं तो लैम्डा माइनस लैम्डा आप कॉमन ले लीजिए, तो ये हमारा हो जाएगा lambda square plus N one square plus N two square plus N three square, okay. तो और इनके साथ में हमने एक लैम्डा कॉमन लिया है ना, ठीक है ना, तो okay, so that is equal to zero. और यहां पर अगर हम लोग लिख देखते हैं कि अगर इसकी वैल्यू हमारी यहाँ पर क्या है वन, तो यहाँ पर क्योंकि अभी हमने बोला हुआ है कि ये हमारे क्या है यूनिट वेक्टर्स हैं, तो इसकी वैल्यू हम वन पुट कर सकते हैं, तो लैम्डा की वैल्यू एक तो हमारी जीरो आ गई। देखो यहाँ से अगर मैं इस इक्वेशन को देखता हूँ तो यहाँ से लैम्डा की एक वैल्यू तो आपकी जीरो आ गई, और दूसरी इक्वेशन आपके यहाँ से क्या बन गई, this lambda square plus one that is equal to zero, क्योंकि इसकी जगह पर हम वन पुट कर सकते हैं यहाँ से फ्रॉम here, क्योंकि ये एक यूनिट वेक्टर हमको दिया गया था। तो this lambda square that is equal to minus one, so lambda is equal to plus minus iota. तो अगर हम यहाँ से लैम्डा की तीनों वैल्यू देखेंगे तो हमारा सेट बन जाएगा zero plus iota and minus iota. तो these three are the eigen values. और इनका अगर हम सम करेंगे, अगर हम इनका समेशन करते हैं तब भी जीरो आ रहा है, प्रोडक्ट करेंगे तब भी जीरो आ रहा है, तो यानी ये इस कंडीशन से फॉलो भी कर रहा है, क्योंकि summation over the eigen values that is equal to the trace of the matrix, और इसका जो मल्टीप्लिकेशन होता है that is the determinant of the matrix. तो your correct answer is option number one वाला, तो ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर ध्यान से पढ़ेंगे। आपसे बोला जा रहा है the column vector A B A is a simultaneous eigen vector of matrix A and B if, यानी आपसे बोला जा रहा है कि ये जो कॉलम वेक्टर आपको यहाँ पर दिया गया है, यानी कि एक कॉलम वेक्टर आपको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है ना, एक कॉलम वेक्टर यहाँ पर आपको दिया गया है, this is A B A, and suppose this is any x vector, this is any column vector, and this common vector, this column vector is a common, it means this is a simultaneously eigenvector for matrix A and B। यानी अगर मैट्रिक्स A और B का अगर हम एक साइमल्टेनियसली वेक्टर देख रहे हैं तो वो हमारा ये कॉमन वेक्टर है, ठीक है। तो आपसे बोला जा रहा है अगर ऐसा कुछ है तो हमारी A और B की जो वैल्यूज है वो हमारी क्या हो जाएंगी, ठीक है। देखो अगर हम इस तरह की कोई भी कंडीशन यहाँ पर देख रहे हैं तो ये हमारा क्या है, column vector, this is A B A, ठीक है। तो पहले हम मैट्रिक्स ए के लिए देख लेते हैं, फॉर मैट्रिक्स ए। तो हमारी कंडीशन क्या होती है, कोई भी मैट्रिक्स है उसके साथ में कोई भी हमारा ये जो कॉलम वेक्टर है ये साइमल्टेनियसली आइगन वेक्टर है, it means this is just behaves as a eigen vector for this matrix A, then that is the eigen value, suppose this is lambda one and this is x, and the same condition for B, this is A x that is equals to lambda two x, this is not A, this is B, B matrix x that is equals to lambda two x, right. तो आप यहां पर देखेंगे तो A matrix हमारी क्या है, this is zero zero one, this is zero one zero, this is one zero zero, और यहां पर हम आइगन वेक्टर देख रहे हैं, this is A B A multiply by lambda one and this is again A B A, ठीक है। बात समझ में आ रही है? देखो आप यहां से करेक्टरिस्टिक इक्वेशन देखो जरा, जीरो जीरो ए यानी A is equals to lambda one A, second equation zero, this B is equals to lambda one B, A is equal to again this is lambda one A, ठीक है। ये हमारी इक्वेशन आ गई A के लिए। सेम अगर हम B के लिए देखते हैं तो B के लिए हमारा क्या आएगा, this is zero one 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 zero one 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 zero. इसके लिए हमारा x vector क्या है, this is A B A that is equals to lambda two, this is A B A. तो यहां से अगर हम इसको देखेंगे तो ये हमारा क्या बन जाएगा, zero, then this is B plus A B plus A that is equals to lambda two A. दूसरी इक्वेशन देखेंगे, this is A plus A that is equals to lambda two B. Third equation देखेंगे, this is again A plus B that is equals to lambda two A. तो देखो अगर मैं यहां से देखता हूं तो इसका मतलब ये है, from the second equation we get this two A that is equals to lambda two B, और यहां से अगर हम देखते हैं this is A plus B, means अगर मैं इसको लेकर के आता हूं this is one minus lambda two, one minus lambda two A that is equals to B. या आप सिंपल ऐसे करके लिख सकते हो कि अगर मैं इसको यहाँ पर बी लिख रहा हूँ, ठीक है, एज ए बी अगर मैं यहाँ पर इसको लिख रहा हूँ, ठीक है ना, तो ये हमारा हो जाएगा lambda two minus one into A, lambda two minus one into A. तो ये हमारी यहाँ पर दो इक्वेशन। बाकी आप यहां से देख रहे हो, यहां से आप देख पा रहे हो कि A is equals to lambda one A, B is equals to lambda one B. तो यहां से हमारा लैम्डा वन की वैल्यू कितनी आ रही है, वन, ठीक है ना, लैम्डा वन की वैल्यू हमारी कितनी आ रही है, वन। अगर मैं यहां से लैम्डा वन और लैम्डा टू के बीच में अगर रिलेशन देखता हूं तो हमारी इक्वेशन यहां पर क्या बन जाएगी, ठीक है। तो देखो अगर यहां से मैं मैट्रिक्स बनाता हूं तो ये हमारी कुछ इस तरीके से हो जाएगी, two A minus lambda two B that is equal to zero और lambda two minus one A minus B that is equal to zero. तो यहां से अगर मैं इक्वेशन देखूंगा इनका, ठीक है, तो वो हमारा इक्वेशन क्या बनेगा, तो this is two upon lambda two minus one, और ये भी माइनस है और ये भी यहाँ पर माइनस है, तो यहाँ पर लिख सकते हैं this is minus lambda two and minus one that is equal to zero. अगर मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करूंगा, ठीक है ना, तो यहां से मुझे लैम्डा टू का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है ना, यहां से मुझे लैम्डा टू का वैल्यू मिल जाएगा, और लैम्डा वन और लैम्डा टू मुझे जो यहां से वैल्यू मिलेगा तो वो कैसे ए और बी को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है, तो हम यहाँ पर रख पाएंगे इसको। तो देखिए ये कितना हो जाएगा, माइनस के टू, इसको जरा सॉल्व करते हैं इस, इस मैट्रिक्स को, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस के टू, ठीक है, that is minus multiply by this, minus minus plus लिख देते हैं, जैसे lambda two lambda two minus one that is equal to zero. ये हो जाएगा हमारा लैम्डा टू स्क्वायर, यहां से हमारा लैम्डा, ये क्वेश्चन बन गया lambda two square minus lambda two, lambda two square minus lambda two and this minus lambda two that is equal to. तो यहां से लैम्डा टू का हमारा दो वैल्यू यहां से हमको मिल रहा है और लैम्डा वन का वैल्यू हमारा वन यहां पर है ही, ठीक है ना। देखो इसका कोई और मेथड यहां से निकल के आ रहा हो तो, ठीक है, कोई बात नहीं। तो यहाँ से लैम्डा का वैल्यू हमारा कितना आ जाएगा, लैम्डा टू का वैल्यू हमारी इस इक्वेशन से क्या आ जाएगा, this is lambda two square minus two lambda, this is plus lambda minus के two that is equal to zero, ठीक है ना। लैम्डा टू यहाँ से common, this is lambda two minus के two plus one lambda two minus के टू बराबर जीरो। तो लैम्डा टू की वैल्यू आ गई दो और एक वैल्यू आ गई लैम्डा टू की माइनस वन। लैम्डा वन की वैल्यू हमें वन यहाँ पर दे रखी थी। अब आप यहाँ से देखो, ठीक है ना, अगर आप किसी भी इक्वेशन से देखोगे तो हमारी क्या इक्वेशंस बन जाएंगी, जरा देखो जरा एक बार यहाँ पर वैल्यूज पुट करके, वैल्यूज पुट करके जरा देखते हैं। तो हमारा b is equals to आ रहा है लैम्डा b या a is equals to lambda a, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा this is two a that is equals to two b, तो टू से टू खत्म हो गया, a बराबर b आ गया हमारा, a बराबर b आ गया। और या अगर हम lambda two is equals to minus के वन लिखते हैं तो this is two a is equals to minus के b, तो a is equals to minus के b by two, a is equals to minus के बी बाई टू आ रहा है इसका, a is equal to minus के बी बाई टू। हाँ भाई, अगर हम ए की वैल्यू लैम्डा टू की वैल्यू माइनस वन पुट करते हैं then a is equals to minus के बी बाई टू, और अगर टू रखते हैं तो this a is equals to b, ठीक है। इसमें थोड़ा सा कहीं ना कहीं गड़बड़ हमसे हो रहा है, जरा देखो इसको एक बार। हाँ भाई, एक बार जरा इसको देखो, इसमें क्या गड़बड़ है।
ओके, तो भाई हमने ना यहीं पर गलती कर दी है कि ये जो इक्वेशंस हमारी आ रही थी ये वाली करेक्टरिस्टिक इक्वेशन में ही हमने यहाँ से लिखने में दिक्कत कर दी इसको। एक्चुअली इस इक्वेशन को हम लोग यहाँ पर लिख पाएंगे। अगर मैं यहाँ पर माइनस कॉमन ले लेता हूँ तो this is one minus lambda two और यहाँ पर आ जाएगा ये वन, और यहाँ पर ये हमारा कितना है, this is to, और यहाँ पर ये हमारा क्या आ गया वन, ठीक है ना, one means this is lambda two. ठीक है भाई, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, इसको जरा सॉल्व करो एक बार। इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा lambda two minus lambda two square minus के two that is equal to zero, ठीक है ना। तो this is lambda two square minus के लेमडा टू प्लस के two that is equal to zero. तो this lambda is equals to one और टू, तो this lambda square this is equals to minus के two lambda, this is plus lambda two. चलो ये तो इसके फैक्टराइजेशन ही नहीं होंगे, ठीक है। ये कॉफिशिएंट को भी माइनस से लिया जाएगा क्या, one minus lambda minus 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 lambda square. चलो इसको बाद में देखते हैं ना, पर इसको बाद में देखते हैं। The eigen value of this matrix one minus iota and iota minus one are, ठीक है। अगर हम इसकी आइगन वैल्यूज देखते हैं, this is one, this is minus iota, this is iota and one. तो ये काफी इजी क्वेश्चन है आपके लिए। तो ये हमारी आइगन वैल्यूज के लिए टू बाई टू मैट्रिक्स है, तो हमारी दो आइगन वैल्यूज होंगी, lambda one and lambda two, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा one minus lambda minus iota iota one minus lambda that is equal to zero, one minus lambda का स्क्वायर माइनस और माइनस आइटा और ये, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस के iota square minus minus plus iota square is minus one, तो that is equal to zero. Okay, तो वन माइनस लेमडा का square that is equal to one, so one minus lambda that is equal to plus minus one, तो one minus lambda that is equals to plus one, so this lambda is equal to zero, और one minus lambda that is equal to minus one, तो this lambda is equal to zero. इसकी आइगन वैल्यूज हमारी आ जाएंगी जीरो और टू। और हम इसको प्रूव भी कर सकते हैं कि अगर हम इनका समेशन देखते हैं तो ये हमारा टू आ रहा है, जीरो प्लस टू, और मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमारा कितना आएगा यहाँ पर, हाँ भाई ठीक है ना, जीरो एंड टू।
तो इसका डिटर्मिनेंट आ जाएगा, और इसका डिटर्मिनेंट आप करोगे तो one minus minus one, so that is equals to zero. So your correct answer is option number, ठीक है। चलिए, तो ये हमारे आज के क्वेश्चन से बाकी जो भी क्वेश्चन था उसको हम थोड़ा सा देख लेंगे भी, है ना। इस क्वेश्चन को जरा अभी हम देख लेंगे, इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हमारी हो रही है, आप एक बार ट्राई करो, हो सकता है मेरे से कोई सिली मिस्टेक यहाँ पर हो रही है। आपको सिंपल ये x मानना है, तो this a x is equals to lambda one, एक ही कंडीशन को आप फॉलो करो, and this b x is equals to lambda two, x को भी आप यहाँ पर फॉलो करेंगे, ठीक है। इनके हिसाब से जो भी आपकी इक्वेशंस बनेंगी उनसे आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आप बना लेना, ठीक है ना। तो उसको जीरो करके इनमें से कोई एक कंडीशन को आप फॉलो करा देना, ठीक है। तो इसका और एक बार फिर से देख लेंगे, ठीक है। आप लोग ट्राई करना। Thank you so much, take care. Next class में लोग डिफरेंशियल इक्वेशन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, और बिल्कुल बेसिक से ही वहां पर उनकी शुरुआत की जाएगी। So thank you so much, take care, खुश रहें, मस्त रहें। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर सकते हैं। कोर्स परचेज करने के लिए आप कौशल जो आपका कोड है आप उसको अप्लाई करेंगे, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट वहां पर मिलेगा। एंड क्लास की जो टाइमिंग है वो शाम को नौ बजे ही आपकी डेली रहती है। Thank you so much, take care.